जैहें साथियों, UN में पाकिस्तान अब दावा कर सकता है कि हमारा नाम अब भारत हो, ये उर्ती-उर्ती खबर आ रही है, इस सेशन में हम लोग आज इसी की चर्चा करने वाले हैं, कि जो यह खबर उड़ रही है, क्या यह सही है, या फिर नहीं सही है, पूरी पुष्टी हम अगर चैनल पर विजिट किये होंगे, तो देख रहे होंगे, कि हमारे चैनल पर यही ट्रेंडिंग न्यूज लाई जाती है, वही बताई जाती है, तो जो आप लोगों के लिए helpful होता है, कि देश दुनिया में क्या चला है, साथियों हम बात करते हैं, कि जो यह न्यूज करेगा इंडिया नाम का दावा, दरसल यह कहां से उड़ रही है, और कैसे उड़ रही है, कल हम लोगों ने एक सेशन किया था, जिसमें मैंने बताया था, कि अब इंडिया जो कि भारत और इंडिया नाम दो है, अब इंडिया नाम हट जाएगा, और सिर्फ और सिर्फ रह क्या भारत ऐसा अभी आधिकारी तोर पर कुछ भी पुष्टी नहीं हुआ है लेकिन ऐसा कहा जा रहा है किस बीस पर कहा जा रहा है तो मैंने हम लोगों ने कल देखा था कि G20 की जो समिट होने वाली है 9 और 10 तारीक को उसमें देश भर के तमाम राष्ट्रा ध्यच आने वाल हो गया था उसमें लिखा था दो प्रेसिडेंट आप भारत आज तक के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि भारत लिखा गया हो चाहे वो प्रणानमंत्री का पैड हो चाहे वो राष्टपती का पैड हो किसी का भी हो इंडिया हमेशा हमेशा लिख करके आता है अब यह जै भारत का नाम इंडिया नहीं रहेगा, हर एक जगह पे वो क्या हो जाएगा, भारत हो जाएगा, चाहे सम्विधान हो, चाहे कोई खिलाडी वाला ड्रेस पहनता है, कहीं भी इस रो है, उसमें इंडिया नाम आया है, हर एक जगह बी सी सी आई है, हर एक जगह पे जहां भी इं यही कर रहा हैं कि पुष्टी बिल्कूल भी नहीं होई है केवल यह ऐसा फिल किया जा रहा है कायास लगाया जा रहा है कि ऐसा होने वाला है साथियों इसी बीच कल एक ओर पैड वाइरल होता है जिसमें परधानमंत्री मोदी जी को इंडोनेसिया में जाना है यह आशियान के सम्मेलन में बैठक में भाग लेने के लिए और उसमें एक पैड और जारी होता है जिसमें लिखा है इसमें भी इंडिया की जगा भारत लिख करके वाइरल हो रहा है जबकि ये गलत नहीं है ये सही है बिल्कुल ही रियल है इंडिया की जगा भारत लिख करके ये सब आ रहा है लेकिन इसका क्या मतलब हुआ कि हम ये समझ लें कि इंडिया नाम अब पूरी तरीके से हट जाएगा, केवल और केवल भारत रह जाएगा, ये कहां तक किस सत्यता है, इसमें 0% सत्य है कि ये होगा, 0% सत्य है, जब तक ये बिसेश सत्य चालू नहीं हो जा रहा है, तब तक जो लोग मनगढ़ंत कहानिया बना रहे हैं, कि one nation, one election, अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने ये सेशन किया था, कि one nation, one election, इसके लिए ये सत्र बुलाय जा रहा है, अब इसके लिए बुलाया जा रहा है, कि इंडिया नाम हटा करके भारत हो जाए, इसके लिए बुलाया जा रहा है, तमाम तरह के लोगों के मन में ये सवाल पैदा हो रहे हैं और जो सवाल पैदा हो रहे हैं वही सोशल मीडिया पे वाइरल भी हो जा रहे हैं WhatsApp इन्वर्सिटी ऐसी एक इन्वर्सिटी है कि जिस पर एक धड़ा-धड़ मैसेज अगर आता है गलत वो इतना तेजी से वाइरल होता है जिसकी कोई सीमा नहीं है जिसका कोई रोक नहीं है बहुत ही तेजी से वाइरल होता है तो वही जब ये भारत पधान मंत्री के पैट पे भारत लिख करके आया तो लोगों के मन में ये आसा ऐसी जगी कि अब तो 100% सब्त हो गया कि इंडिया नाम हट जाएगा अभी भारत ही रहने वाला है अब जैसे ही ये न्यूज खतम हुआ वैसे ही South Asia Index अपना एक tweet जारी करता है जिसका मतलब ये रहता है कि पाकिस्तान को UN में अब claim करना चाहिए कि इंडिया नाम मेरा हो जाए अब पाकिस्तान भी इंडिया नाम से जाना जाए पाकिस्तान हट जाए कैसे ये हो जाएगा पहले ये जानते हैं कि कैसे ये हो जाएगा अगर UN में कुल 193 देश नामित है उसमें जो अपना भारत देश है वो इंडिया नाम से जाना जाता है और इंडिया नाम से नामित है जब तक यह आधिकारिक तोर पर इंडिया नाम हटेगा नहीं तब तक इसका कोई भी नाम अपना नहीं सकता है जैसे ही इंडिया नाम हटता है इसमें भारत होता है और इंडिया हट जाता है तब जा करके ऐसा कहीं हो सकता है कि पाकिस्तान यूएन में कह दे कि हमको ये नाम दे जिया जाए किस बेस पे दे दिया जाए अब वो जानते हैं तो इसलिए भारत का जो इंडिया नाम पड़ा वो इंडस नदी के नाम पर अंग्रेजों द्वारा रखा गया यह नाम था, आप पुराणों में देख लिजिए, बेदों में देख लिजिए, तमाम ग्रंथों में देख लिजिए, कहीं भी आपको भारत के अलामा कोई दूसरा नाम नहीं निकल करके आएगा, भारत वर्स को लोग कम जानते हैं, इंडिया पूरे बिश्व में प्रचलित है, क्योंकि हम ही कई जगा, मतलब हम ही का मतलब हम लोग ही कई जगा कहां यूज क्या करते हैं, इंडिया यूज करते हैं, चाहे इंडिया टीम कहने की बात हो, चाहे इंडियन खिलारी कहने की बात हो, प्रत भी इसकी आभितकारी तोर पुष्टी बिल्कुल भी नहीं हुई है कि पाकिस्तान ये कह रहा है कि हम UN में क्लेम करेंगे कि इंडिया नाम हमको दे दिया जाए अभी इसकी कोई भी पुष्टी नहीं है जितना भी न्यूज वायरल हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ इस की वज़े से वो सारा न्यूज वायरल हो रहा है जबकि पाकिस्तान ने ऐसा कोई भी बात नहीं कहा है जिससे हमें ये लगे कि हाँ पाकिस्तान अब इंडिया नाम के लिए दावा करने वाला है सातियों ये तो बात हो गई वायरल न्यूज की लेकिन क्या आपको यह पता है जब समभीधान हमारा बंकर के तयार हुआ था तब ये क्या हुआ था इसके और पहले ही इसके और सात दिन पहले ही 18 नौमबर को एक बैठक बुलाए गए और उस बैठक का आयोजन सिर्फ इसलिए था कि जो हमारा भारत का नाम इंडिया दे दिया गया है आर्टिकल वन में भी या पिर संभिधान कहीं कहीं भी चाहे इ यह बैठक बुलाई गए थी 26 नौमबर 1949 के पहले 18 नौमबर को यह बैठक बुलाई गए थी लेकिन अमबेटकर जी के आगे किसी की भी नहीं चली और यह बैठक जिसके लिए बुलाई गए थी वो रध हो गई किसके लिए कि हमारे भारत वर्स का नाम इंडिया भी रहेग ऐसा नहीं है कि चाहे संसद में चाहे कहीं भी प्रियास नहीं हुआ है कि इंडिया नाम हट जाए केवल भारत भारत वर्स या हिंदू, हिंदू राष्ट या फिर हिंदूस्तान से हमारा अपना देश भारत जाना जाए साथियों कई लोगों का ट्वीट बायराल हो रहा है, जैसे आप अमिता बच्चन का देख लीजे भारत माता की जै, सहबाक का देख लीजे, भारती कर्केटर विरेंद सहबाक का देख लीजे, जो ये वो है, जो बिडू-बिडू कहते हैं, जाल लगाते हैं, टाईगर स्र ये कह रहे हैं कि मतलब कि हमारा जो भारत देश है वो भारत नाम से ही अगर जाना जाता है तो इसमें क्या बुराई है प्रतेक राजनेता, प्रतेक फिल्म इंडस्ट्री, प्रतेक खिलाडी हर एक ब्यक्ति यही चाहता है कि हमारे देश का नाम क्या हो सिर्फ और सिर्फ भार और हम भारत के नाम से जाने जाएं। या फिर भारत का नाम भारत हो इंडिया हट जाए। इसी के लिए।